नमस्ते दोस्तों, मैं Sandeep Chaurasia Farcow welfare society Bhopal से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि हमारे फारकाऊ वेलफेयर सोसाइटी परिवार से लगभग एक हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और जो कि बहुत ही जल्दी हुआ है। मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी दोस्तों कि आप लोगों से इतना प्यार हम लोगों को मिलेगा। इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद बहुत बहुत। और दोस्तों, अब इस कड़ी को आगे शुरू करते हुए हम ये बताना चाहते हैं आपको कि हमने एबीएस की बात कही थी, एबीएस के सीमन एमपी में अवेलेबल हैं और बहुत सारी रिक्वायरमेंट दोस्तों आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि देश से नहीं विदेश से भी आना शुरू हो चुकी है, तो बहुत ही खुशी की बात है। तो दोस्तों, इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जर्सी बुल आजकल बहुत डिमांड में है, क्योंकि एचएफ में कई लोग कंप्लेंट करते हैं कि गर्मी बहुत होती है इनको और सूट होने में मुश्किल है। तो दोस्तों उनका एक ऑप्शन है जर्सी। जर्सी को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और जर्सी में दोस्तों इनके कुछ अच्छे बुल हैं जिनका मैं बताना चाहूँगा आपको कि जर्सी में जैसे हम देखते हैं कि जिग बुल मैंने आपको बताया था, जिग बुल जो कि 9000 प्लस लीटर दूध का रिकॉर्ड है, जिसका अभी इंपोर्ट किया था पिछले लॉकडाउन में एबीएस ने दोस्तों। तो इसका रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है और ये बहुत ख़ास बुल है इंडिया का, मतलब इंडिया में सबसे अच्छा बुल इसी को कहूँगा मैं जर्सी में। और दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं इसके फ़ैट की, तो फ़ैट भी इसका काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट भी बहुत आ रही है दोस्तों। अब हम बात करते हैं दूसरे बुल की, मैक्सवेल जनरल कैटेगरी का बुल है, कन्वेंशनल बुल है। तो इसका रिकॉर्ड दोस्तों 6.3 के आसपास इसका फ़ैट है और इसका जो रिकॉर्ड है वो लगभग 6000 लीटर प्लस 305 दिन का दूध है इसका। और फिर मैं एक बहुत ही अच्छे बुल के बारे में आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, मेरी नज़र में ये बुल बहुत ही बेस्ट है। टाइसन बुल बहुत जगह यूज़ हुआ है। और दोस्तों एक खासियत बताता हूँ, टाइसन बुल जिनोमिक में आता है, थोड़ा सा कॉस्टली हो सकता है, लेकिन इसके बारे में बस यही बताना चाहूँगा कि इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा बेहतर हैं। अन्य बुलों में रिज़ल्ट थोड़े से कम आते हैं, लेकिन इस बुल का रिज़ल्ट ज़्यादा से मेरा मतलब ये है कि इसके परसेंटेज बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं मुझे। जहाँ भी हमने पिछले साल सीमन दिए थे और जहाँ भी बच्चे आए थे, कुछ फार्मर्स ने वीडियो फ़ोटो शेयर की हमें, और उसके बाद हमने ये देखा कि वहाँ पे 95% रिज़ल्ट बुल का देखने को मिला। उसमें जो परसेंटेज है वो बुल का बहुत ज़्यादा दिखा हमको, और बहुत अच्छी बात है दोस्तों कि हम अच्छा बुल इसलिए तो सिलेक्ट करते हैं कि उसके परसेंटेज ज़्यादा आए, मिनिमम फिफ्टी परसेंट आए, लेकिन थोड़ा सा एक अच्छी चीज़ यही देखने को मिली कि अस्सी नब्बे परसेंट भी बुल के कैरेक्टर बच्चों में आ रहे हैं। तो ये बहुत ही खुशी की बात है, ये बहुत यूनिक जानकारी है, क्योंकि अभी लोगों को पता नहीं होता, सभी जगह यही चर्चा होती है कि पचास परसेंट माँ का अंश आएगा और पचास परसेंट फादर का अंश आएगा। तो इसमें ऐसा नहीं है दोस्तों, कई बुल ऐसे हैं जो कि अस्सी से नब्बे परसेंट भी अपना अंश दिखा रहे हैं बच्चों में, तो ये बहुत अच्छी बात है। इसलिए एक प्रैक्टिकल था ये, मैं कई जगह देखा और वो चीज़ देखने को भी मिली, इसलिए मैंने सोचा आपको बता दूं। इसके बाद दोस्तों पीकेसी टेक्नोलॉजी में नेमार बुल है, जिसका रिकॉर्ड लगभग अट्ठावन सौ प्लस तीन सौ पाँच दिन का है और फैट परसेंट भी इसका फाइव पॉइंट एट के आसपास है। तो दोस्तों ये जर्सी के जो बुल हैं, ये चार बुल ये बहुत ही खास हैं और अच्छे रिजल्ट हैं इनके। और हम लोग जो बात करते हैं दोस्तों, उन बुलों पे हम कभी भी बात नहीं करेंगे, भले वो किसी भी कंपनी का हो, एबीएस का हो या किसी थर्ड कंपनी का हो, जिनके रिजल्ट एमपी में अच्छे नहीं आए हैं। हम बात सिर्फ उन्हीं बुलों की करेंगे जिनके रिजल्ट एमपी में आए, ताकि आप भी उन बुलों को चूज़ करके यूज़ करें और ब्रीडिंग पे आगे बढ़ें। क्योंकि हम लोग बहुत प्रैक्टिकल करते हैं दोस्तों, हर फार्मर से जानकारी लेते हैं, उनके यहाँ कौन से एटमॉस्फेयर में कौन सा बच्चा सेट हो रहा है, किस बुल का बच्चा सबसे अच्छा चल रहा है या क्या उसका मिल्क मिल्क यील्ड है। तो दोस्तों बालाघाट में हमारे एक बहुत अच्छे फार्मर हैं जो कि एबीएस से जुड़े हुए हैं दो हज़ार सत्रह के आसपास से। अभी उनके यहाँ बछिया जो है, उनके द्वारा जानकारी दी गई थी मुझे कि पाइपर की बछिया जो थी वो सत्ताईस लीटर मिल्क फर्स्ट लैक्टेशन में दे रही है। बहुत अच्छी बात है दोस्तों। मैं चाहता हूँ सभी फार्मर्स से कि जिनके पास भी एबीएस के बच्चे आए हैं और या वो बछिया दूध देने लगी हैं, तो कृपया हमारे किसान भाइयों के लिए जानकारी बढ़ाने के लिए अच्छे से अच्छी वीडियो बना के हमें भेजें, ताकि हम किसानों को मोटिवेट भी कर पाएँ और उनको एक प्रैक्टिकल रिजल्ट दिखा पाएँ। दोस्तों हम किताबी ज्ञान पे बात नहीं करते हैं, हम जो भी सच्चाई बताते हैं वो फील्ड की सच्चाई बताते हैं प्रैक्टिकली, क्योंकि हम लोग फार्मर्स के पास जाते हैं, फार्म पे विजिट करते हैं और वहाँ एक्चुअल स्थिति देखने के बाद ही आपको जानकारी देते हैं या नॉलेज शेयर करते हैं दोस्तों। तो ये जर्सी बुलों की एक डिटेल मैंने दी है जो दे रहा था मैं या देना चाहता था आप लोगों को, क्योंकि जर्सी का टाइसन बुल, जिग बुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छा योगदान रहेगा इनका आगे ब्रीडिंग में, क्योंकि जर्सी बहुत मुश्किल से मिल रही हैं। हम हरियाणा पंजाब में भी बात करते हैं कई बार, तो जर्सी बहुत मुश्किल से अच्छी जर्सी मिलती है, इसलिए आप अपने एमपी में ही तैयार करें और अच्छा दूध उत्पादन करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।